वल रियार शकरवर्ती को भी anxiety attack आते हैं और इस राज से परदाफास उन्होंने हाली में किया इंटर्व्यू देते हैं उन्होंने बताया कि 2 या 3 जून की तारीक थी सुशान्त ने तभी उन्हें अपने घर से जाने को कह दिया था लेकिन रिया की तबियत ठीक नहीं लग रही थी उन्हें anxiety attack लगतार आ रहे थे इसलिए वो वहां रही और उनका आरजून को एक therapy station भी था लेकिन सुशान्त ने फिर भी वहां से जाने के लिए उन्हें कह दिया था रिया को लेकर सुशान्त सिंग राशपुत पूरी तरह से उनसे रिष्टा तोड़ने के लिए तैयार हो गए थे अब हम आपको बताना शाहेंगे ये किस प्रकार की विमारी है anxiety disorder जिससे बॉलिवर की तमाम सितारे जिस शुके हैं दरसल ये एक मानसिक बिमारी है जहीं हाँ मानसिक बिमारी है anxiety disorder जिसमें strong feelings of anxiety or fear होता है डर होता है जिचना होती है भावनाय होती है इसमें panic disorder होता है social anxiety disorder और phobias होते हैं रिया चकरवर्ती ने जो ये खुलासें किये हैं इसके बारे में हम आपको बताना शाहेंगे दरसल रिया चकरवर्ती ने ये बताया है कि anxiety disorder का वो treatment लेने के लिए तैयार थी anxiety disorder के कारण मानसिक बिमारी बढ़ जाती है और मानसिक स्थिती में काबोन नहीं रह पाता है इस वक्त हर किसी की निशाने पर रिया चकरवर्ती है और anxiety का मतलब ये नहीं कि ये विलकुल sorrowness है ये एक ताकत भी है और खाली पन भी है अगर आप example में कोई exam है या पिको important meeting है clan के साथ life changing personal decision है आपका कुछ भी तो panic button जो आपके जिंदगी का होता है वो आपको नीची की तरफ लेकर जाता है temporary phase होता है लेकिन काफी बदलाफ आपको देता है मानसिक स्थिती बहुत तकलीब दे है जिस तरह से दिल में दर्द होता है और choking feeling आती है उसी तरह की तकलीब दे होती है anxiety disorder इसके बारे में कहा जाता है कि तमाम वॉलिवर से लेकर हॉलिवर से लिवर्टी इस तरह के मानसिक बिमारी से जुज चुके हैं और इसका treatment भी किया जाता है Medication एक प्रकार का treatment है anxiety से निजात पाने का और यह completely normal है लेकिन यह biological problem है इस तरह से family में depressions की cases होते हैं तो फिर anxiety disorder उससे जुच जाता है anxiety disorder दोनों और depression अलग-अलग प्रकार की बिमारिया है लेकिन जुडाओ इनका मानसिक स्थिती से ही है नहीं नहीं जज़म से दर्पते गर पवच्छ